देखिए कितना शानदार ये रिसोर्ट दिख रहा है दोस्तों। ये बोन फायर की भी यहाँ पे व्यवस्था करते हैं। आप शाम को बोन फायर का एंजॉय कर सकते हैं बैठ के अपने साथियों के साथ। रंगुल रिसोर्ट ये दो पोर्शन में बना हुआ है। अब हम पहले पोर्शन से दूसरे पोर्शन में जा रहे हैं और हमारे सचिन राजपूत जी पूरा मज़ा ले रहे हैं रिसोर्ट का। है ही इतना मज़ेदार है कि आप बिल्कुल मस्त हो जाएँगे यहाँ के। अगर आप नेचर लवर हैं तो मुझे लगता है ये आपके लिए बेजोड़ चॉइस रहेगी। अगर आप एक बार आएँगे तो ज़रूर आप इसे सबको रिकमेंड करेंगे, जैसे मैं आप आप सबको रिकमेंड कर रहा हूँ। तो ये देखिए हम दूसरे पोर्शन में आ गए रिसोर्ट के। ये भी उसी तरह उतना ही खूबसूरत बना हुआ है। और ये देखिए रूम्स के बाहर निकलते आपको कितने शानदार नज़ारे दिखते हैं नेचर के। You will be fan of it. So दोस्तों, आज आपको घुमाते हैं अपना कारगिल का स्टे रिसॉर्ट रैंगुल रिसॉर्ट। प्रकृति की गोद में बसा हुआ बेहद खूबसूरत रिसॉर्ट है और ये इसका एंट्री गेट है। और यहाँ से हम चलते हैं अंदर की ओर। ये रिसॉर्ट का पहला व्यू रहा, जो कि आपका मन मोह लेता है खुद ही देख के। देखिए इन पहाड़ियों के बीच बसा हुआ रिसॉर्ट कितना सुंदर लग रहा है। तो कोई भी गेस्ट अगर यहाँ रहने आता है तो एक बार जैसे भी एंट्री करता है तो फिर तुरंत फाइनल कर देता है इस रिसॉर्ट को। आप भी कभी आएँगे तो मैं एश्योर हूँ कि इसको बिना सोचे समझे देखते ही फाइनल कर देंगे, जैसे कि हम लोगों ने कर दिया था। और वाकई इसका स्टेप बहुत शानदार रहा। और देखिए कितना शानदार ये रिसॉर्ट दिख रहा है दोस्तों। सबसे इसकी अच्छी बात जो मुझे लगी वो ये है कि प्रकृति के कितने करीब है। आप देखिए हरा भरा हर जगह से ग्रीनरी है और कितने तरह तरह के फ्लावर्स आपको बड़े बड़े सूरजमुखी के फूल दिख रहे होंगे। और इसकी जो हट्स हैं, कॉटेजेस हैं, चारों ओर सराउंडेड हैं पहाड़ियों से, तो इसकी सुंदरता को और कई गुना बढ़ा देती हैं। यह सामने जो है ये बोन फायर की भी यहाँ पे व्यवस्था करते हैं। आप शाम को बोन फायर का एंजॉय कर सकते हैं बैठ के अपने साथियों के साथ। झूले भी दिए हुए हैं और वो सामने आपको दिख रही होगी एक लाइब्रेरी भी उन्होंने दे रखी है, जो सबसे अच्छी बात लगी। तो आप यहाँ बैठ के स्टडी भी कर सकते हैं, बुक्स को, वेरियस टाइप्स ऑफ बुक्स को, अपने टाइम को आप यूटिलाइज कर सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। रंगुल रिसॉर्ट ये दो पोर्शन में बना हुआ है। अब हम पहले पोर्शन से दूसरे पोर्शन में जा रहे हैं और हमारे सचिन राजपूत जी पूरा मज़ा ले रहे हैं रिसॉर्ट का। है ही इतना मज़ेदार है कि आप बिल्कुल मस्त हो जाएँगे यहाँ के। अगर आप नेचर लवर हैं तो मुझे लगता है ये आपके लिए बेजोड़ चॉइस रहेगी। अगर आप एक बार आएँगे तो ज़रूर आप इसे सबको रिकमेंड करेंगे, जैसे मैं आप आप सबको रिकमेंड कर रहा हूँ। तो ये देखिए हम दूसरे पोर्शन में आ गए रिसॉर्ट के। ये भी उसी तरह उतना ही खूबसूरत बना हुआ है।
देखिए इस ब्यूटीफुल नेचुरल सराउंडिंग में पहाड़ों से और इन पेड़ों से घिरे हुए हट्स कितनी सुंदर लग रही हैं। बस एक कमी मुझे लगी, ये घास वगैरह यहाँ पे उगी है, इसको ये लोग ट्रिम कर दें प्रॉपर तो और भी खूबसूरत रिसोर्ट लगेगा। हालाँकि इनका कहना कि अभी अभी बरसात का सीज़न ख़त्म हुआ है, इसलिए ऐसा है, अब इसको हम फिर से ट्रिमिंग कराएँगे। ये हमारी हट रही जिसमें हम लोग रुके थे, और ये बगल वाली, ये दोनों हट्स हमारी थी। ये रिसोर्ट का ब्रेकफास्ट एंड डाइनिंग एरिया काफ़ी खूबसूरती से बनाया है और देखिए बाहर बैठने के लिए भी इन्होंने चेयर्स डाल रखी हैं। तो आप सनशाइन का एंजॉय करते हुए, व्यूज़ को एंजॉय करते हुए अपने ब्रेकफास्ट को और लंच को एंजॉय कर सकते हैं। तो घुमाते हैं अपनी हट में, जहाँ जिस हट में हम रुके हुए हैं उसका अंदर का व्यू कैसा है वो भी आपको दिखाते हैं। ये फ्रंट का हट आप देख रहे हैं बना हुआ है, इसको वुडन फिनिश उन्होंने दिया हुआ है। ये देखिए वुड के रेलिंग्स भी लगाए हुए हैं और यहाँ का शानदार व्यू देखने के लिए उन्होंने दो प्लास्टिक की चेयर टेबल भी एक दी हुई है। तो बिल्कुल पूरा जो ट्रेडिशनल हट का व्यू हो, वो ट्रेडिशनल हट का पूरा लुक देने की उन्होंने कोशिश करी है। ये इंटीरियर व्यू है इनके हट का। इस तरह बेड लगा हुआ है, पर्दे पड़े हैं, यहाँ से पर्दा खोल के आप अपने बेड पे लेटे लेटे ही बाहर के शानदार व्यूज़ ले सकते हैं। कुछ ऐसे देखिए बेड से ही लेटे लेटे आपको कितने शानदार व्यूज़ बाहर के मिल जाते हैं।